हेई अब्रीवान वालकम बैक टू माई चानल दगर्स टाई तो आज कि इस वीडियो में बनाने वाले यह बहुत ही खुबसूरत स्लीज का डिजाइन रफल स्टाईल में हैं तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं और मैं इसको पूरी कोशिश करूँगी कि आपको सबसे आसान तरीके से बताऊं अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा तो चलिए शुरू करते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने स् इस तरह से निशान लगाऊंगी तो यह एक इंच और इसका दूसरा वाला साइट जिब सको हम खोलेंगे तो टोटल दो इंच हो जाएगा तो दो इंच का गैप हो जाएगा तो यहां से हमें तीन इंच का ऊपर से निशान लगाना है और नीचे से हमने एक इंच का लगाया है और उसको इस तरह से ट्रैंगलर शेप में तिर्चा में इस तरह से हमें इन लाइन्स को मिला लेना है बिल्कुल इस तरह से तो मैंने मिला लिया है इसको अब हमें कटिंग कर लेना है तो इस तरह से हम कट कर लेंगे तो इसकी मैंने cutting कर ली है और इसके अंदर हमारा दो इंच का नीचे से gap आ गया है एक एक इंच की दोनों साइट से cutting होकर और हमें यहां से अब gathers डालने हैं दोनों साइट से तो इसमें हम gathers डालेंगे तो हमें जो इसका जो bottom चाहिए sleeve का वो total 4 इंच तयार चाहिए तो मैं इसमें इस तरह से gathers डालूंगी कि इसमें 4 इंच मुझे तयार मिल जाए तो देखें जो इसमें बाकी बचा हुआ है उसमें हमें छोटे छोटे gathers डालने हैं ताकि हमें 4 इंच का तयार मिल जाए तो इस तरह से gathers में डाल लूँगी इसमें छोटा छोटा गैब देते हुए तो जिसा कि आप देख सकते हैं यहां तक हमारा 4 इंच आरा तो मैं एक गैदर और डाल सकती हूँ इसके अंदर तो मैं एक और डाल दे रही हूँ और जो थोड़ा सा जो हमारा बार्ट बचव आयंगी तो मरजन में सलाई जाएगा पार्ट होई वह हमारे स्टिचिंग में चला मैंने इसलिए चोड़ा है क्योंकि हम दोनों स्ली को अटाच करेंगे तो मार्जन में सलाई चाए- में–दिजाए डिजाइन में आ जाएगा तो इस तरह से मुझे इसके दूसरे वाले पार्ट में भी तयार कर लेना है इस तरह से गैदर्स हमें डाल लेना है उसके अंदर भी तो देखें मैंने इस तरह से दोनों साइट गैदर्स डाल लिये हैं और दोनों में ही चार-चार इंच का इस तरह से गया पा रहा है और वांकि स्टिचिंग में चला जाएगा तो इस तरह से दोनों equal हो गए हैं और अब हमें यहां पर तिर्ची पट्टि चाहिए यहां पर लगाने के लिए तो देखें इस तरह से मैंने तिर्ची पट्टि काट ली है बिल्कुल आपको इसमें स्ट्रेट पट्टी नहीं लेनी है वरना वो ढंग से अच्छे स्लाई में नहीं आएगी तो मैंने तिर्ची पट्टी जो ली है वो लगबग 1.5 इंच की करीब ली हुई है तो इस तरह से हमको इसको ले लेना है और मैंने ये स्लीव के उल्टे वाले साइड से रखते हुए इसको सिलना शुरू करा है स्लीव का जो उल्टा वाला पार्ट है तो इस तरह से रखते हुए हमें सिल लेना है बिल्कुल घुमाते वे इस तरह से तो ये हमारा इसका स्टिचिंग हो गया है और एक्स्ट्रा फैब्रिक में कट करके इसको अलग कर दूंगी तो बिल्कुल इस तरह से ये हो गया है रेडी और ये हमारा बैक वाला पार्ट है और ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है तो हमने बैक वाले पार्ट से पट्टी क अखे तो इस तरह से हमें फोल्ड करना है इसको कपड़े कों अंदर रख्ते ह् towards फिर बिल्कुल इससे फूर्ड करते वह सिल लोंगी थो जबिल्कुल हमें कपड़े को अंदर करते वह नहीं सिलना सिर्फ स्क्राजण तो फोल्ड लगाना है इसके उपर हमें जैसा कि आपने देखा बैक से किस तरह से दिख रहा था यह अभी मैं आपको दिखाती हूं सिलने के बाद भी कि आपको समझ में आ जाए अच्छे से इसको तो देखें यह इस तरह से ready हो चुका है और इसके उपर अच्छे सा से ओसा फ्रींड फाला पार्ट में आपको ट्षे से लगानासे ही है मैं आपको बताती हूं किस तरह से लगानी है यहां से इस तरह से हमें इतना चोटा सा एकदम यहां पर सिलाई लगाना तिर्चा जिसका कोन निकल रहा बस उसी को हमें सिल देना है इस तरह तो ये देख्या ये भी सिल गया है और इसके सिल जाने के बाद इसका फ्रंट वाले पार्ट में इस तरह से ये Design आ गया है तो हमारा ये Design भी complete हो गया है इसमे घैदर्स भी ड्लगए है तो अब हमें इसमें डालने है strips जो नीचे से बांदने के लिए हमें चाहिए, पीता टाइब का, तो अब हमें उसे बनाना है, तो उसके लिए भी हमें फाबरिक ले लेना है, तो मैंने इस तरह से दो straight strips, पट्टियां ले ली हैं, इस तरह से दो, तो इनकी लंबाई हम देख लेते हैं कितनी है तो इसकी लंबाई जो है वो टोटल 13 इंच है और जो चौड़ाई है इसकी वो है तीन इंच चौड़ा है यह तो इस तरह से दो पट्टियां ले लिए है। तो इन दोनों को अब हमें पहले दोनों को आपस में मिला लेना है बीच से फोल्ड कर लेना है इस तरह से दोनों किनारियों को अच्छे से मिलाते हुए और अब हमें एक साइड में एक तिर्चा हमें कट लगाना है कुछ इस तरह से क्योंकि हम इसे फीता स्टाइल बना रहे हैं तो इस तरह से कट लगा देंगे तो ये काफी अच्छा लगेगा और अब हमें एक एक में स्टिचिंग करना स्टार्ट करना है तो अब इन दोनों को हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है तो इस तरह से मैंने इसे फोल्ड कर लिया है और उसके बाद हम देखेंगे कि हमें इसमें कितना सिलना है और लखता है नापते हैं तो चार इंच तो हमारा थैया था और दोनों साइट से हाफ-hाफ इंच मिलाकर टोटल पांच इंचिव गया है तो पांच इंच लमबे पर हम पर निशान लगा लेंगे इस तरह से तो मैं चौक से यहां पर इस तरह से निशान लगा लूँगी पांच इंच पे और यहां से अब हम इसमें स्टिचिंग करना है तो स्टिचिंग कितने पार्ट को इसमें हमें करना है वो भी हम देख लेते हैं और उससे पहले जो इसका दूस तो बिल्कुल जहां पर हमya चाउक सबहा है तो यह देखिया सबूजाखन, उससे आगे को नीशनी लगा लिермाल के अधर लगाना कि आधा स छद हैं मैं इसके दूसरे वाले फीते में भी इस तरह से सिलाई लगा देना है same as it is तो दोनों में सिलाई लग चुकी है और अब हमें इन्हें पलट लेना है तो मैं इस तरह से इसको पलट लूँगी कि अंदर के साइड करते हुए तो इस तरह से हम पलट लेंगे जो इसा ही हम दोनों को पलट लेंगे What'. तो इसको पलट लिया है मैंने और इसके बाद जो हमने आधय में छूटा वाला ऐसे कपने बिर्या साइड करते हुए इसी तरह से इसको iron कर लेना है और इसको भी पलट कर उसको भी अच्छे से iron कर लेना है तो जैसे कि देख सकते हैं आप मैंने कर लिया है और काफी अच्छा लग रहा है और अंदर की साइड से जैसा कि आप देख सकते हैं यहां से जो अंदर कपड़ा फोल्ड था उसको मैंने अंदर के सा को दोनों को और सीधा वाला पाट हमें इस तरह से रख ले ना से तो अब इन में इस त्रिप records करना है स्ट्रिप को आइज करने के लिए हमें से चो ट्रैंगुलर शेप वाला ता उसको आगे रखना है और जैसा कि आप देख सकते हैं यहां तक हमने सिलाई लगाई हुई थी और जो कपड़ा अंदर के साइड है उन दोनों को बिल्कुल इस तरह से पकड़के मिलाते हुए दुबारा मैं आपको दिखा देती हूँ इस तरह से इसको पकड़ना है और यहां से मिलाते हुए इस तरह से इसे हमें सिलना है तो अब हमें इसको दोनों को मिलाते हुए यहां से अब सिलाई लगा देनी है तो यहां से मैंने इसमें देखिए सिलाई लगा दिया और पहले से इसमें निशान बना हुआ है हमने अच्छे से आयरन कर लिया था तो इजीली निशान हमें लगा हुआ था पहले से ही कि हमें इतने वाले पाट को सिलना है तो और यह सिल चुका है और कपड़ाई अंदर के साइड चला जाएगा इस तरह से जिसा कि आप देख सकते हैं और इस इतनी चोटी और बारीक सिलाई आप चलाएंगे उतना ही अच्छा लगेगा यह बनने पर तो इस तरह से इसको सिलना है और इसको कम्प्लीट कर लेना है इस तरह से तो अब जिसका यह जो पाट है इसको भी घुमा कर मैं यहां पर सिल लूँगी और इसको एंड में पक्का कर लूँगी अच्छे से तो जैसा कि आप देख सकते हैं देखिए कितने फिनिशिंगे साथ यह अच्छे से रेडी हो गया है और अच्छे से एकदम इसमें सिलाई लग गई है इसी तरह से हमें इसका दूसरे वाले पार्ट को भी सिल लेना है और उसको भी सेम आज इस सेम तो इस तरह से देखे हमारा यह डिजाइन रेडी हो गया है और उसके बाद हमें फिटिंग की सिलाई लगानी है इसमें जितना आपको फिटिंग चाहिए तो जैसे कि मुझे चार इंच का चाहिए था तो इस तरह से मिलाते हुए और इसके किनारी किनारी अब मैं सिलाई च कैसी लगी आपको ये वीडियो जरूर मुझे बताईएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके और ऐसे ही अगर आपको और स्लीव के और नेक के डिजाइन सीखने है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फोटो सेंड कर सकते हैं मैं उस वीडियो को जरूर बनाऊंगी मेरा इंस् चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि इस चैनल पर इस तरह की वीडियो आपके लिए में लाकी रहेंगी तो थाइंक्यू गाइस थाइंक्यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो कर्वोरा का आपके पिस चैनल पर इस चैनल पर वाचिंगा पर जय तो सब्सक्राइब तो